नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पंकज राय और आप देख रहे हैं DIVYAGYAN चैनल। आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के प्रैक्टिस पेपर सेट को देखेंगे तो पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है? तो देखिए, भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद नंबर 343 से लेकर के 351 है, इसमें जो है राजभाषा संबंधी प्रावधानों का वर्णन किया गया है। ये आपको याद करना पड़ेगा, बिना याद किए याद होने वाला नहीं है। अगर आप ये सोचें कि इसमें तुक्का लगा दें तो तुक्का नहीं चलेगा। 343 से लेकर के 391 तक इसमें जो है राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख किया गया है। दूसरा प्रश्न, वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है। वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप क्या है? वर्तमान हिंदी में अब अवधी का प्रयोग नहीं किया जाता, ब्रजभाषा का भी प्रयोग नहीं किया जाता। कभी ऐसा था कि ये सब काव्य की भाषा हुआ करती थी, लेकिन ये गद्य की भाषा नहीं बन पाई और गद्य की भाषा के लिए खड़ी बोली प्रयोग किया गया और उसमें कविताएं भी लिखी जाने लगी, यानी काव्य भी और गद्य दोनों भी लिखा जाने लगा। तो ये ग विकल्प सही होगा, ठीक है। और देवनागरी क्या है? देवनागरी कोई भाषा तो है नहीं। चलिए आ जाते हैं तीसरे प्रश्न पर। घ का उच्चारण स्थान कौन सा है? अब देखिए, घ जो आता है वो क वर्ग में आता है और क वर्ग के सारे वर्ण क्या है, अक्षर क्या है? ख, ग, घ और अंग। ये जो पांच अक्षर हैं जो कि क वर्ग में आते हैं, क इनका लीडर है या ग्रुप का नाम इसका है या इस वर्ग का नाम क वर्ग कहा जाता है। अब जो क है इसका उच्चारण स्थान कंठ होता है, गले से इसका उच्चारण होता है, कंठ से। तो घ का भी उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा? कंठ हो जाएगा। च वर्ग का उच्चारण स्थान तालु है, ट वर्ग का मूर्धा है और त वर्ग का दंत है, प वर्ग का ओष्ठ है। तो इस तरह से घ जो है वो कंठ में आएगा, यानी कि ख वर्ग, ख विकल्प सही होगा। चौथा प्रश्न है, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या है। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या क्या है? तो पहले ये जान जाइए कि हिंदी वर्णमाला में कौन-कौन से स्वर होते हैं, अगर आपको भूल गया है तो। क, क्षमा करिए, अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ और औ, इतने ही स्वर कहे जाते हैं, इतने ही स्वर हैं। अब मूल स्वर नहीं पूछा जा रहा है, स्वर पूछा जा रहा है। अगर मूल स्वर पूछा जाता तब बात अलग होती, ठीक है, लेकिन स्वरों की संख्या पूछी जा रही है तो आप अ से काउंट करना चालू करेंगे और औ तक काउंट करेंगे, ठीक है। इसके अंदर अंग और अह नहीं गिना जाता, क्योंकि इसको क्या कहा जाता है? अयोगवाह और यह जो है वह स्वर और व्यंजन के बीच की कड़ी होते हैं। ये न तो स्वर होते हैं और न तो व्यंजन होते हैं, आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। इस तरह से कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो ग्यारह हो गए, ग्यारह पे टिक मार्क कर देंगे। <clears throat> पांचवा प्रश्न, हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है? <clears throat> मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है? अगर मूल रूप से देखा जाए तो हिंदी में वर्णों की संख्या कितनी है? अभी अभी मैंने कहा आपको गिनवाया, स्वर कितने हैं? ग्यारह हैं, ठीक है। अयोगवाह जिसमें अंग और अह आ जाते हैं, अयोगवाह ये हैं दो, ठीक है। तो ग्यारह और दो काउंट करते रहिएगा। इसके बाद व्यंजन में आ जाइए, वर्ग जी हैं जो हैं, वर्ग क्या है? क वर्ग है पांच अक्षर, च वर्ग पांच अक्षर, ट वर्ग व्यंजन में देख लीजिए पांच अक्षर। अब ट वर्ग में आप देखिए ट ठ ड ढ, ये ड और ढ ये द्वितीय व्यंजन कहे जाते हैं, ये दो और एक्स्ट्रा हो जाते हैं इस लाइन में। ट के बाद त वर्ग में भी पांच हो जाते हैं, प वर्ग में भी पांच हो जाते हैं। अब आ जाइए य, र, ल और व, अंतस्थ व्यंजन कितने हो गए? चार। संयुक्त कितने हो गए? नहीं, संयुक्त के पहले आप आ जाइए ऊष्म में। चलिए ऊष्म बाद में लिख देता हूं, नहीं तो यहां देख लीजिए। ऊष्म व्यंजन भी चार हैं और संयुक्त भी कितने हैं? संयुक्त भी टोटल चार हैं। तो कितने हो गए भाई? चार, चार आठ, चार बारह और बारह और दस, बाईस, बाईस दस बत्तीस और ये दो कितने हो गए? थर्टी सेवन, थर्टी सेवन हो गया और मैं ये टू लगा दिया, कितना हो गया? थर्टी नाइन, थर्टी नाइन और ये वन हो जाएगा, कितना हो जाएगा? फोर्टी और प्लस वन फिफ्टी, ठीक है। थ्री कहीं छूट रहे हैं, वो देख लेते हैं हम लोग कौन कौन से छूट रहे हैं। क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। ओ प वर्ग छूट गया, ठीक है, यहां पे लफड़ा हो रहा है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो अंतस्थ व्यंजन चार हो गए, संयुक्त व्यंजन चार हो गए, ऊष्म व्यंजन चार हो गए, तो चार चार आठ चार बारह, बारह ये हो गए, बारह और ये दस, बाईस, बाईस दस बत्तीस और बत्तीस और पाँच सैंतीस, अड़तीस उनतालीस, ये उनतालीस हो गए और ये दो इकतालीस हो जाएंगे, इकतालीस और दस इक्यावन और एक बावन, टोटल वर्णों की संख्या जो हो जाएगी वो फिफ्टी टू हो जाएगी। ग विकल्प सही होगा। आ जाइए छठवां, अनुनासिक का संबंध होता है। अनुनासिक देखिए यह मुंह और नाक दोनों से बोला जाता है। अनुनासिक हम कहते हैं किसको? चंद्रबिंदु जो है यह हमारा अनुनासिक कहा जाता है, ठीक है। और इसका उच्चारण नाक और मुंह दोनों से होता है।
शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तरुण में ये जो त है आप देख रहे हैं, त के बाद वाला वर्ण र है। र में गौर करिए, यहां पर र में ह्रस्व उ की है, यहां र में बड़ा उ की मात्रा है। यहां सही है, र में छोटा उ है यानी ह्रस्व उ है, लेकिन न लिखा गया है। तो तरुण ये वाला सही है, ये वाला भी नहीं सही है, ये वाला भी नहीं सही है, और इसमें जो है दीर्घ उ की मात्रा, इस कारण से ये सही नहीं है। तो यहां क विकल्प सही होगा। आठवां देखेंगे, अन्वय का सही संधि विच्छेद है। अन्वय का सही संधि विच्छेद क्या है? अनुजमा आय अन्वय होता है, और यह कौन सी संधि हो जाएगी? यह हो जाएगी यण संधि। यण संधि के नियम के अनुसार जब पहले शब्द का अंतिम वर्ण उ या उ हो और उसके बाद कोई भिन्न स्वर आए, भिन्न स्वर आता है, तो ये उ और उ किसमें बदल जाते हैं? व में बदल जाते हैं। ठीक है, और यही देखिए आप यहां हुआ है, उ जो है वो व में बदल गया और व तो स्वर है नहीं कि न को पूरा बनाएगा, इसलिए अन्वय हो गया। ठीक है, ये अ जो है वो क्या किया, व जो आधा था उस आधे व को पूरा कर दिया, तो अन्वय हो गया। ठीक है, यण संधि होगा, क विकल्प सही होगा। नौवां प्रश्न, किस शब्द में आवा प्रत्यय नहीं है? आवा, अब गौर कर लीजिए, दिखावा में आवा लगा है, चढ़ावा में आवा लगा है, बुलावा में आवा लगा है, लेकिन यहां देखिए लावा, ये रूढ़ शब्द है, ये यौगिक शब्द नहीं है, और प्रत्यय जब भी लगता है तो शब्द यौगिक बन जाता है, तो ग विकल्प सही होगा। दसवां प्रश्न, पुरोहित में उपसर्ग है। पुरोहित में कौन सा उपसर्ग है? पहली बात, <clears throat> पुरोहित शब्द का संधि विच्छेद करिए, तब आपको मालूम पड़ेगा उपसर्ग, क्योंकि आप जानते हैं कि संधि विच्छेद में संधि करते समय जरूरी नहीं कि हमेशा सार्थक शब्द ही हो, कभी-कभी उपसर्ग भी प्रयोग किए जाते हैं। गौर करिए, ये क्या होता है? पुरह जमा हित होता है। ठीक है, अब यह हित निकाल देने पर यह पुरह आया। कुछ लोग सोचेंगे पुरो आएगा, पुरो नहीं होता है, पुरह होता है। और ये होता क्या है, ये जो अह है यानी विसर्ग जो है, इस विसर्ग को ओ में बदल दिया जाता है। ठीक है, और यही हुआ है, पुरह सही होगा। आगे आ जाइए, विद्यार्थी में कौन सा समास है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, विद्यार्थी में कौन सा समास है? अब देखिए, विद्यार्थी का हम अगर विग्रह करेंगे तो पहली बात ये जान लीजिए कि विद्यार्थी में जो दो पद हैं, विद्या और अर्थी, ठीक है, यहां कोई किसी का विशेषण विशेष्य वाला भाव नहीं है, पहली बात जान लीजिए। दूसरी चीज ये नहीं है कि यहां पर दोनों पद प्रधान हो, ठीक है, दोनों पद प्रधान वाली बात भी नहीं है, यानी द्वंद्व समास भी नहीं है। द्विगु भी नहीं हो सकता क्योंकि पहला पूर्व पद जो है संख्यावाची नहीं है, वह भी नहीं होगा। तो न तो कर्मधारय है, न तो द्वंद्व है, न तो द्विगु है, और न तो अव्यय वाला पहला पद, इसका पूर्व पद अव्यय है जिसके कारण पूरा पद अव्यय बन गया, तो अव्यय भी नहीं है क्योंकि विद्यार्थी शब्द अव्यय नहीं है, विद्यार्थियों कर सकते हैं इसको, इसके रूप में परिवर्तन होगा, तो अव्यय भी नहीं है, तो अव्ययी भाव भी नहीं होगा। बहुव्रीहि समास भी नहीं हो सकता। कारण क्या है? क्योंकि विद्यार्थी शब्द से किसी विशेष का, किसी तीसरे पद की तरफ इशारा हो, ऐसी भी बात नहीं है। विद्यार्थी में जो दोनों पद मिले हुए हैं, ध्यान दीजिए, विद्या और अर्थी, ठीक है। अब यहां संधि हम नहीं करेंगे क्योंकि संधि का नियम अलग है और समास का अलग है। अब इसका अगर हम विग्रह करेंगे तो यह होता क्या है? विद्या का अर्थी। विद्या का अर्थी, यहां अर्थी का मतलब वो अर्थी नहीं है जो कि शव की बात की जाती है, डेड बॉडी की, उसकी बात नहीं की जा रही है। विद्या का अर्थी मतलब विद्या के अर्थ को समझने वाला। अब विद्या का अर्थी, ठीक है, विद्या का अर्थ निकालने वाला, <coughs> वहां तत्पुरुष समास होगा। और कौन सा तत्पुरुष समास होगा? संबंध तत्पुरुष समास, संबंध तत्पुरुष। कहीं कहीं लोग कहेंगे कि नहीं विद्या को अर्थी होगा, कर्म तत्पुरुष, लेकिन कर्म तत्पुरुष नहीं होगा, यहां संबंध तत्पुरुष होगा, क विकल्प सही होगा। आगे आ जाइए। कमल किस प्रकार का शब्द है? देखिए कमल <clears throat> शब्द जो है यह प्राचीन समय से हमारे दादा परपाजा और ना जाने कितने समय से, जब से इसकी उत्पत्ति हुई है तब से यह शब्द जो है अपने मूल रूप में ही प्रयोग किया जाता है। इसमें दो शब्द नहीं मिले हैं तो यौगिक भी नहीं है। ये दो शब्दों को मिला करके एक तीसरे की तरफ कोई इशारा करे तो योग रूढ़ वाली भी बात नहीं है, और इनमें से कोई नहीं ऐसी भी बात नहीं है। यह रूढ़ शब्द है, हाँ, जिसके, जिसके रूप में, मूल रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता। आगे आ जाइए। जिस शब्द में कई सार्थक खंड हों उन्हें क्या कहते हैं? सार्थक खंड की बात की जा रही है। जब दो सार्थक या दो से अधिक सार्थक शब्द मिल करके एक शब्द बनाते हैं तो उसे यौगिक शब्द कहते हैं, ठीक है, इसे मिश्रित नहीं कहते। योग रूढ़ में तो दो या दो से अधिक शब्द मिलकर के एक तीस, किस, किसी तीसरे का अर्थ की अभिव्यक्ति करते हैं तो वहां योग रूढ़ होता है, योग रूढ़ नहीं है। रूढ़ वाली भी बात नहीं है क्योंकि यहां कहा जाता है कि जिस शब्द के कई सार्थक खंड हों, तो रूढ़ में तो खंड होता ही नहीं, पहली बात वो तो ऐसे ही चला गया। मिश्रित वाली बात है ही नहीं, ठीक है, सार्थक खंड इसमें मिश्रित नहीं किया गया है। तो चलिए उसके टुकड़े करने पर उसके सार्थक खंड निकले, और मिश्रित में तो भी कुछ भी मिस किया जा सकता है, उपसर्ग भी प्रत्यय भी, लेकिन यहां कहा जा रहा है कि कई सार्थक खंड हों, उसको क्या कहा जा सकता है? यौगिक कहा जा सकता है। ख विकल्प सही होगा। आगे आ जाइए। निम्नलिखित निम्नलिखित में से एक शब्द पुल्लिंग है, उसे बताइए। अब कौन सा शब्द पुल्लिंग है वो देख लेंगे। बुढ़ापा शब्द का आप वाक्य प्रयोग करिए, बुढ़ापा पुल्लिंग होता है हमेशा, आप करके देख लीजिए, ठीक है। बुढ़ापा समस्त दुखों की जड़ है या जड़ होता है, ठीक है, तो होता है बोला गया बुढ़ापा के लिए, इसका मतलब ये पुल्लिंग है। लेकिन जड़ता, ठीक है, इंसान में कभी-कभी जड़ता आ जाती है, तो आ जाती है इसके लिए प्रयोग किया गया, यानी ये जड़ता स्त्रीलिंग है। घटना घट गई, घटना घट गया नहीं तो स्त्रीलिंग है। दया होती है, दया होता है नहीं होता, तो दया भी, घटना भी और जड़ता ये सब स्त्रीलिंग है, और बुढ़ापा जो है वो पुल्लिंग है। आगे आ जाइए पंद्रहवां प्रश्न। पंद्रहवां प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संज्ञा है? संज्ञा पूछा जा रहा है, गौर करिएगा। क्रोध शब्द जो है, गौर करिएगा, पंद्रहवें का ख, यह संज्ञा है, ठीक है। और कौन सी संज्ञा है भाई? भाववाचक संज्ञा है, गौर करिएगा, भाववाचक। क्रुद्ध जो है यह विशेषण का कार्य करेगा। क्रोधी जो है यह भी क्रोधी स्वभाव, क्रोधी व्यक्ति, क्रोधी शब्द किसी संज्ञा की विशेषता बता सकता है। क्रोधित, ठीक है, क्रोधित भी जो क्या होगा, यह अगर इसके साथ हुए और ये सब लगा दिया गया तो क्रिया के रूप में प्रयोग किया जाएगा, और नहीं तो यह भी क्या है, विशेषण। क्रोधित व्यक्ति, ठीक है, जो पहले से ही क्रोधित है, और क्रोधी व्यक्ति और क्रुद्ध व्यक्ति, ये सारे विशेषण के रूप में प्रयोग किया जा सकते हैं। और ख जो है वो भाववाचक संज्ञा हो जाएगा। आगे आ जाइए, अव्यय के कितने भेद हैं? अब देख लीजिए, अव्यय के मूल रूप से अगर देखा जाए तो चार भेद हैं। ख विकल्प सही होना चाहिए। कौन कौन से? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि, विस्मयादि बोधक। कुछ विद्वान इसमें कहते हैं कि निपात भी अव्यय है, लेकिन निपात की गणना कुछ लोग अव्यय में नहीं करते। तो मूल रूप से अगर देखा जाए तो अव्यय के कितने भेद हैं? चार भेद हैं, और यही सार्वभौमिक सत्य है, सही यही है। आगे आ जाइए, निम्नलिखित में से विकारी शब्द कौन सा है? विकारी शब्द कौन सा है, यानी जिसमें परिवर्तन आए। आज शब्द, आज माता जी आएंगी, आज क्या हो जाएगा भाई? ये तो क्रिया विशेषण हो जाएगा। यथाविधि, ठीक है, यह क्या हो जाएगा? यह भी जो है यथा शब्द में परिवर्तन नहीं होता, अव्यय है, ये अविकारी है, विकारी नहीं है, हमें विकारी ढूंढना है। परंतु क्या है? परंतु क्या है? संयोजक अव्यय है।
समुच्चय बोधक जिसको हम कहते हैं, संयोजक है, ये भी अव्यय है, ठीक है। लड़का जो है इसके रूप में परिवर्तन होता है, लड़के लिख दिया, लड़कों लिख दिया, ठीक है, लड़का का लिंग बदल करके लड़की कर दिया, तो कहने का मतलब इसका लिंग भी बदला जा सकता है और इसके वचन में भी परिवर्तन आ रहा है। तो लड़का शब्द जो है, और संज्ञा का विकारक तत्व क्या होता है? विकारक तत्व वचन और लिंग और कारक, ये सब विकारक तत्व होते हैं। लड़का को हम किसी भी रूप में प्रयोग कर सकते हैं, कभी हम इसको कर्ता बना सकते हैं, कभी क्रिया। जरूरी नहीं है कि उसका वचन बदले और लिंग बदले तो ही। विकारक तत्व संज्ञा कारक भी होता है संज्ञा का, और संज्ञा के विकारक तत्व में ही ये सब आते हैं। कौन कौन सी चीजें? लिंग, वचन और कारक, ये संज्ञा के विकारक तत्व में आते हैं। आप ग्रामर का जब इंडेक्स देखिए आप उस <coughs> व्याकरण की पुस्तक का, तो आपको मिलेगा। तो भाई लड़का सही हो जाएगा। आगे आ जाइए, अठारहवां प्रश्न, किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? अकर्मक पूछा जा रहा है। रामू खाना खा रहा है, भाई खा रहा है ये क्रिया है, क्या खा रहा है? उत्तर आया खाना। खाना शब्द क्या हो गया? कर्म, यानी कि यह जो क्रिया है खा रहा, वो कर्म के साथ लिखी गई है, सकर्मक है। अकर्मक हमें ढूंढना है, तो पहला तो गलत हो गया भाई। चालक गाड़ी चलाता है, चलाता है, क्या चलाता है? गाड़ी, इसमें गाड़ी कर्म हो गया, यानी ये भी गलत हो गया। अब देखिए मदन हंसता है, हंसता है लेकिन उसका प्रभाव डायरेक्ट मदन के ऊपर पड़ रहा है, यानी कर्ता के ऊपर पड़ रहा है, इसमें कर्म नहीं है, तो ये क्रिया क्या हो गई? अकर्मक क्रिया कहते हैं इसको। जिस जो क्रिया बिना कर्म के लिखी गई हो अकर्मक है। मां सब्जी पका रही है, पका रही है लेकिन क्या पका रही है? सब्जी, और ये सब्जी क्या है? कर्म है, यानी कि इसमें भी कर्म है। तो क, ख और घ जो है उसमें कर्म है, लेकिन ग वाले में कर्म नहीं है, और यही जो है अकर्मक क्रिया है। आगे आ जाइए, उन्नीसवां, शिव का विशेषण है। विशेषण क्या है? शिव का विशेषण देखिए शिवेश नहीं होता। शिवेश किसी संज्ञा की विशेषता कैसे बताएंगे भाई? शिवेश कह करके, शंकर कह करके किसी की विशेषता बता सकते हैं? ये तो संज्ञा शब्द है। शैल शब्द भी संज्ञा है। शैव देखिए, शैव, शैव मतावलंबी, यानी जो शिव के मत को मानने वाले हैं, शैव कहे जाते हैं, ठीक है, और यह विशेषण हो गया, तो ग विकल्प सही होगा। बीसवां प्रश्न, जानवी का पर्यायवाची शब्द है। जानवी किसके लिए प्रयोग किया जाता है भाई? गंगा जी के लिए प्रयोग किया जाता है, गंगा जी के लिए। और संसार तो होगा नहीं, जानने वाली होगा नहीं, जहन्नुम तो होगा नहीं, क्या होता है? सुरसरी इसका पर्यायवाची शब्द होता है, ठीक है, सुरसरी जानवी का पर्यायवाची शब्द है। तो मित्रों आज के इस प्रैक्टिस पेपर सेट में इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अपने नए चैनल का लिंक दे दूंगा, उस लिंक पर क्लिक करके मेरे नए चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।